तो पहला आज का टॉपिक जो है हम लोग शुरू कर रहे हैं, ये हम लोग Phenylketonuria के बारे में बातचीत कर रहे हैं। Phenylketonuria, Phenylketonuria. इसके पहले भी हम लोग बहुत सारे टॉपिक हम लोग देखे थे कि कैसे हेरिडिटी डिजीज़ होती है। तो Phenylketonuria के बारे में आज बातचीत कर रहे हैं हम लोग। तो पहला पॉइंट ये है, सबसे पहले तो हम लोग डेट लिख लेंगे, आज का क्या डेट है
उन्नीस आठ दो हजार इक्कीस।
ये हम लोग डेट लिखते हैं और बायो जो है और बगल में डीकेपी लिख लेंगे तो पता चलेगा कब का क्लास है, किसका है। तो Phenylketonuria के बारे में पहला पॉइंट जो हम लोग लिखेंगे इसमें, inborn error of metabolism. Inborn error, inborn error का मतलब है इनबॉर्न एरर मतलब जो बच्चा जन्म ले रहा है जन्म से ही जो है डिफेक्टिव है। ये, ये लिखा है inborn error of metabolism. Metabolism हम लोग जानते हैं, ये टर्म हम लोग पढ़ चुके हैं। मेटाबॉलिज्म दो तरह का होता है, एक कैटाबॉलिज्म होता है, एक एनाबॉलिज्म होता है। मेटाबॉलिज्म क्या होता है? जो भी हमारे बॉडी में एक्टिविटी हो रही है उसको मेटाबॉलिज्म बोलते हैं, चाहे डाइजेशन है, रिस्पिरेशन है, एक्सक्रीशन है, नर्वस सिस्टम है, मेटाबॉलिज्म है। तो ये डिजीज क्या है? फर्स्ट पॉइंट हम लोग लिखेंगे inborn, inborn error of metabolism. इससे मतलब ये निकल रहा है कि जन्मजात ये बीमारी है और क्या चीज से रिलेटेड है ये? मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड है। दूसरा जो है इनहेरिटेंस, इस ये जो हो रहा है इनहेरिटेड, ये इनहेरिटेड हो रहा है, इनहेरिटेड ऐसे ऑटोजोमल। हम लोग जानते हैं कि क्रोमोसोम दो तरह के होते हैं, एक सेक्स क्रोमोसोम, एक ऑटोसोम। तो ये ऑटोजोमल है, ये ऑटोजोमल है, ये ऑटोजोमल और रिसेसिव ट्रेट। हम लोग रिसेसिव और डोमिनेंट के बारे में पढ़ चुके हैं, तो ये रिसेसिव ट्रेट है। दो पॉइंट क्लियर हुआ, एक पॉइंट क्या है ये इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है, और दूसरा पॉइंट है कि inherited as autosomal recessive trait. तीसरा पॉइंट क्या है कि अफेक्ट, अफेक्टेड इंडिविजुअल लैक, जो भी आदमी है, जो भी बच्चा है, जो भी पर्सन है जिसको Phenylketonuria है, वो लैक कर रहा है, उसमें कमी है। कमी क्या है? वन एंजाइम, एक एंजाइम की कमी है। उस एंजाइम को कॉल्ड कहते हैं, क्या कहते हैं उस एंजाइम को? उस एंजाइम को कहते हैं फिनाइल, फिनाइल एलानिन हाइड्रोजाइलेज। उस एंजाइम को क्या कहते हैं? Phenyl alanine hydroxylase.
आपका क्या है यहाँ पे लिखा हुआ है, हम लोग ये है यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो है Phenylketonuria जो हो रहा है उसमें कौन सा एंजाइम की कमी है? वन एंजाइम की कमी है। वो उस एंजाइम का क्या नाम है? फिनाइल एनानिन हाइड्रोजाइलेज। इसका काम क्या है? फिनाइल एलानिन हाइड्रोजनेस, इसका काम क्या है? ये कन्वर्ट करता है। क्या कन्वर्ट करता है? एक एमिनो एसिड को कन्वर्ट करता है। कौन से एमिनो एसिड को कन्वर्ट करता है? फिनाइल एलानिन को करता है। फिनाइल एलानिन को ये कन्वर्ट करता है। कन्वर्ट किसमें करता है? इनटू, ये टायरोसिन में कन्वर्ट करता है। फिनाइल एलानिन को किसमें कन्वर्ट करता है? ये टायरोसिन में कन्वर्ट करता है। कहां पे कन्वर्ट करता है? इन लीवर। ठीक, हमारे बॉडी में, हर के बॉडी में जो है फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सीजाइलेज है, वो क्या करता है? एमिनो एसिड फिनाइल एलानिन को कन्वर्ट करता है टायरोसिन में। कहाँ कन्वर्ट करता है? लीवर में कन्वर्ट करता है। ठीक है, अब जो है दूसरे पॉइंट में आते हैं, if enzyme lack, अगर किसी बच्चे में क्या है या किसी भी पर्सन में इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है, उसमें बीमारी है, जन्मजात ही बीमारी है, if enzyme lack, उसमें क्या करता है, ये एंजाइम नहीं होता है, तो फिनाइल एलानिन एक्यूमुलेटेड, ये जमा होते जाता है बॉडी में। क्या हो रहा है? जमा होते जा रहा है, क्योंकि ये एंजाइम नहीं है तो ये जमा होते जा रहा है। एंड गेट कन्वर्टेड इनटू, किसमें कन्वर्ट हो रहा है? फिनाइल पायरुविक एसिड। कन्वर्ट किसमें हो रहा है? ये फिनाइल पायरुविक एसिड में हो रहा है। इसके साथ में अदर डेरिवेटिव्स हैं और भी कुछ कुछ बन रहा है। तो क्या हो गया, ये बन रहा है तो it affect, ये प्रभाव डालता है। कहां प्रभाव डालता है? ब्रेन को प्रभाव डालता है। और ब्रेन क्या हो जाता है? रिजल्ट इन मेंटल डिसऑर्डर हो जाता है, मेंटल डिसऑर्डर हो जा रहा है। तो Phenylketonuria के बारे में क्या-क्या पॉइंट्स हो गए, एक दो पॉइंट बताइए। पहला पॉइंट बोलेंगे इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है। दूसरा पॉइंट क्या बोलेंगे? Inherited as autosomal recessive trait. तीसरा पॉइंट क्या बोलेंगे? Affected individual lack one enzyme called phenylalanine hydroxylase. ये क्या करता है? कन्वर्ट करता है एमिनो एसिड को। फिनाइल एलानिन इनटू किसमें कन्वर्ट करता है? टायरोसिन में। कहां पे कन्वर्ट करता है? देखें लीवर, आपने सुना होगा कि लीवर में गड़बड़ी से जो है ना आदमी को बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। तो सेंटर ऑफ मेटाबॉलिक एक्टिविटी हमारा लीवर है। लीवर अगर ख़राब हो जाता है तो बहुत सारी बीमारी को जन्म देता है। अगर ये एंजाइम लैक कर रहा है तो फिनाइल एलानिन कहाँ एक्यूमुलेट करेगा? ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका फिलाइन पायरुविक एसिड में और ब्रेन में, और ये आपका क्या है, मेंटल डिसऑर्डर होगा। ये हो गया। ये जो है ना, ये पॉइंट आप बढ़िया से उतार लीजिए, ये तो समझाने के लिए शॉर्टकट में हम आपको दिए थे। ये पॉइंट जो है आप बढ़िया से उतारने की कोशिश कीजिए, अगर संभव हो तो आप उतारिए जल्दी से, जिसका हो गया हो तो वो बताइए कि हाँ हो गया है, फिर आगे हम लोग बातचीत करेंगे।
सर हो गया है।
ठीक है, जल्दी जल्दी कीजिए, जिसका हो गया हो वो भी ठीक है, नहीं हुआ है वो भी ठीक है। पूरी लाइन को जो है यहाँ पे लिखा हुआ है आपका। फर्स्ट पॉइंट ये Phenylketonuria, कितना एरो देना है हम लोग को, तीन देना है। It is an inborn error of metabolism and is inherited as autosomal recessive trait. दूसरा पॉइंट क्या है, it affect individual lack in enzyme called phenylalanine hydroxylase that convert amino acid phenylalanine into tyrosine in liver. Next point क्या है,
Phenylalanine.
phenylalanine is accumulated and get, get converted into phenylpyruvic acid and other derivative. Next क्या लिखा हुआ है, this affect the brain resulting in mental disorders.
This affects the resulting in mental disorder.
कोई प्रॉब्लम है? आगे करें हम लोग अगला नेक्स्ट टॉपिक।